मृत लोगों के लिए प्रार्थना करना पवित्र बाइबल पर आधारित एक विशेष प्रेम भरा कार्य है, क्योंकि ईश्वर चाहते हैं कि हर मनुष्य जीवन प्राप्त करे, हर मनुष्य मुक्ति प्राप्त करे। और इसलिए प्रभु यीशु भी हमें सिखाए हैं कि हम सबों के लिए प्रार्थना करते रहे और केवल जीवितों के लिए नहीं, मृतकों के लिए भी हम प्रार्थना करें। क्यों? क्योंकि ईश्वर के लिए सभी जीवित हैं। संत लूकास रचित सुसमाचार अध्याय 20 पद संख्या 38 में हम पढ़ते हैं, वह मृतकों का नहीं जीवितों का ईश्वर है, क्योंकि उसके लिए सभी जीवित हैं। ईश्वर के लिए सभी जीवित हैं, कोई भी मरा नहीं है ईश्वर के लिए। इसलिए कैथोलिक कलीसिया मृत लोगों के लिए विशेष रूप से एक स्थान, कब्रिस्तान रखी है। और कैथोलिक कब्रिस्तान को देखकर ही हम पहचान लेंगे कि ये कैथोलिक कब्रिस्तान है। वो कोई वेस्ट चीजों को, नष्ट हुई चीजों को वहां रखकर या दूर रखने के एक जगह नहीं, बल्कि हमारे जीवन से जुड़े एक विशेष स्थान है, हमारे प्रियजनों का एक स्मृति स्थान है वो। इसलिए कैथोलिक कलीसिया मृत लोगों के लिए विशेष प्रार्थनाओं का आयोजन करती है। विशेष रूप से पवित्र यूखरिस्तीय बलिदान में प्रार्थना करने के लिए हमसे आह्वान करती है। इसलिए नवंबर माह मृत लोगों के लिए विशेष रूप से प्रार्थना करने के एक माह के रूप में कलीसिया रखी है। लेकिन बहुत सारे लोगों को पता नहीं कि हमें इस महीने में करना क्या है, हम क्या कर सकते हैं। आज इसलिए हम आपके सामने 12 कार्य पेश करने वाले हैं, हम सुझाव रखने वाले हैं, जिनके द्वारा वास्तव में हम इस महीने को, केवल इस महीने को ही नहीं, बल्कि हम इस कार्य को हमारे जीवन के एक अभिन्न अंग बनाकर हमें करने की जरूरत है। तब हम अनुभव करेंगे कैसे हमारा जीवन, हमारा क्रिस्तीय जीवन वास्तव में कितना महत्वपूर्ण है। केवल इस दुनिया में जीवित रहते समय ही नहीं, बल्कि ये हमेशा के लिए है, ये हमेशा के लिए। तो ये 12 कार्य इस प्रकार है। परिवार की वेदी, दूसरा प्रार्थना, पारिवारिक प्रार्थना और व्यक्तिगत प्रार्थना, तीसरा पवित्र यूखरिस्तीय बलिदान, चौथा कब्रिस्तान में प्रार्थना और कब्रों की आशीष, पांचवा पवित्र रोजरी विनती, छठवां वंशवृक्ष बनाना यानी Family Tree, सातवां मृत प्रियजनों की यादगारी, आठवां मृत लोगों का विशेष दिन, नौवां पल्ली स्मारक दीवार, दसवां पल्ली रिट्रीट, ग्यारहवां मध्यस्थ प्रार्थना समूह, बारहवां ऑनलाइन सहायता समूह। आगे बढ़ने के पहले आप लोगों को और एक जानकारी मैं देना चाहता हूं। हमारे इस Greater Glory of God platform में हम नवंबर माह में हर दिन शाम 6:30 बजे सभी मृत लोगों के लिए विशेष प्रार्थना करके हम उसके बाद में रोजरी विनती भी करने वाले हैं। इसलिए आप हर दिन इसमें जुड़ने की कोशिश करिए। साथ ही मृत लोगों के लिए हमें क्यों प्रार्थना करना चाहिए, इसके बारे में हम इसके पहले कुछ वीडियोस बनाए हैं, उनके लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं, आप जरूर उनको भी देखिए और हमारे इस क्रिस्तीय विश्वास को अर्थपूर्ण रूप से जीने और दूसरों को भी जीने मदद करने की आप कृपा करें। आइए हम शुरू करते हैं। सबसे पहला कार्य है परिवार की वेदी। ये होता क्या है? जरूर हम जानते हैं ईश्वर के लिए प्रार्थना की वेदी होती है, माँ मरियम के लिए कहीं कहीं जगहों पर, घरों पर वेदी होती है, लेकिन ये परिवार की वेदी क्या होती है? ये एक ऐसे एक विशेष जगह है जहां हम हमारे मृत प्रियजनों के कुछ फोटोज हम रख सकते हैं, उनके कोई स्मृति चिन्ह हम रख सकते हैं, जो हमें वास्तव में उनका जीवित होने का एक एहसास हमें दिलाएगा। बहुत बार हम सोचते हैं कि मृत मतलब मर गए हैं, कोई किसी की मृत्यु हो गई है तो इसका मतलब है कि वो नहीं है। बिल्कुल नहीं, इतना ही है कि हम उनको देख नहीं सकते हैं। वो इस दुनिया में जैसे अब हम शरीर में जीवित हैं वैसे वे नहीं हैं, लेकिन वे भी जीवित हैं। हमें ये जो पारिवारिक वेदी है ये हमें याद दिलाएगा और वे जो कार्य करते थे हमारे लिए उनको कृतज्ञता से याद करके उनके लिए प्रार्थना करने और जिन मूल्यों के लिए वे जीते थे उन मूल्यों को अपनाते हुए जीने के लिए भी जरूर मदद करेगा। इसलिए आप कोशिश करिए कि आप अपने परिवार की प्रियजनों की एक वेदी बनाइए, उनके फोटोज, स्मृति चिन्ह, उनके कुछ मूल्य, ये सबको वहां रखकर आप एक वेदी बनाइए। इसको इस महीने का, वास्तव में हर दिन का हम कर सकते हैं, लेकिन कम से कम नवंबर महीने में हमारी प्रार्थना का केंद्र इसको बनाइए। दूसरा कार्य है प्रार्थना, व्यक्तिगत प्रार्थना भी, पारिवारिक प्रार्थना भी। ये जो हम परिवार की वेदी हम बनाए उसके सामने हमें व्यक्तिगत रूप से भी प्रार्थना के लिए आना चाहिए, पारिवारिक रूप से भी हमें प्रार्थना के लिए एकत्रित होना। केवल उसको बनाकर रखना, वेदी को बनाकर रखना कोई काम का नहीं है, बिल्कुल नहीं। लेकिन जब हम उसके पास आकर प्रार्थना करने के लिए हम बैठेंगे, घुटने टेकेंगे या व्यक्तिगत रूप से ऐसे ही आके बैठ जाएंगे, उनको याद करेंगे, हमें केवल उनकी यादों को ताजा केवल नहीं करेगा ये कार्य, बल्कि हमें हमारे जीवन को, अनंत जीवन को ध्यान में रखते हुए जीने के लिए ये हमें जरूर प्रेरित करेगा। आप कोशिश करके देखिएगा। और ये हमें इस दुनिया और वो जो दुनिया आने वाली, उन दोनों के बीच में हमारी ये जो प्रार्थना है ये एक ब्रिज के रूप में ये जोड़ देगा। इसलिए ये प्रार्थना अनिवार्य है। यहाँ हम दुख जरूर मनाते होंगे, लेकिन दुख से ज्यादा एक आशा और भरोसे के साथ जीने का एक कार्य या एक प्रेरणा हमें इस प्रार्थना के द्वारा इससे हमें जरूर मिलेगा। इसलिए व्यक्तिगत रूप से भी और पारिवारिक रूप से भी इन दिनों में विशेष प्रार्थना करने की कोशिश करिए।
तीसरा कार्य है पवित्र यूखरिस्तीय बलिदान। कैथोलिक कलीसिया में हम जानते हैं पवित्र यूखरिस्तीय बलिदान स्वयं प्रभु यीशु का जीवन है, विशेष रूप से उनकी मृत्यु की स्मृति, यानी उनकी मृत्यु को यहाँ वर्तमान बना दिया जाता है और उनकी मृत्यु के फलों को हम अपना सकते हैं या अन्य किसी के लिए हम उसको अर्पित कर सकते हैं। कैसे? हम जब प्रियजनों के लिए या अपने लिए पवित्र यूखरिस्तीय बलिदान चढ़ाने के लिए हम कोई भी पुरोहित को, विशेष रूप से आप अपने पल्ली पुरोहित के पास जाकर उनका नाम देकर एक उद्देश्य के लिए उस दिन के उस पवित्र यूखरिस्तीय बलिदान को चढ़ाने के लिए आप आग्रह करिए, उनसे मांग करिए। विशेष रूप से नवंबर महीने में हमें अपने परिवार से जितने भी मृत लोग हैं उनके लिए और उनके लिए भी जिनको कोई भी याद करते नहीं है, जिनके लिए कोई नहीं है, उनमें एक विशेष कुछ व्यक्ति हैं, वो है अबोर्टेड चिल्ड्रन, मतलब जिन बच्चों को माँ के गर्भ में ही या तो मार दिया गया या स्वयं बच्चे मर गए, उनको भी हमें विशेष रूप से याद करके उनके लिए भी पवित्र मिस्सा बलिदान चढ़वाना अनिवार्य है। साथ ही इसमें सहभागी होना भी, केवल पैसा देकर मिस्सा चढ़वाना के लिए नहीं, बल्कि स्वयं हमें भी उसमें सहभागी होने की जरूरत है। तो यह हमें ये याद दिलाएगा, वास्तव में ये पवित्र यूखरिस्तीय बलिदान में संपूर्ण कलीसिया उपस्थित होती है। वहां स्वर्ग में रहने वाले कलीसिया के सदस्यगण यानी संत लोग और हम जो इस धरती पर जीवित हैं हम, और यदि हम हमारे मृत प्रियजनों को याद करते हैं तो उनको भी वहां उपस्थित होने के एक अवसर वहां मिलता है। तो हमें उनके लिए भी मिसा बलिदान चढ़वाना अनिवार्य है। चौथा कार्य है कब्रिस्तान में प्रार्थना और कब्रों की आशीष। बहुत सारे जगहों पर कब्रों को देखकर लोग डर जाते हैं, कब्रिस्तान में जाने से लोग डरते हैं। बिल्कुल नहीं डरना चाहिए हमें। हमारे मृत प्रियजनों को याद करके हमें डरने की जरूरत नहीं है, उनके कब्रों को देखकर हमें डरने की जरूरत नहीं है। यदि कोई प्रियजन आपको स्वप्न में आकर या आपके कोई भी अन्य कोई भी व्यक्ति आपको स्वप्न में आकर आपसे कुछ मांग कर रहे हैं या आपको डिस्टर्ब कर रहे हैं, मान लीजिए, वास्तव में वे आपसे प्रार्थना की मांग कर रहे हैं, आपसे आग्रह कर रहे हैं कि आप मेरे लिए प्रार्थना करो, मैं यहां तड़प रहा हूं, शुद्धिकरण के स्थान पर मैं पड़ा हूं, मेरे लिए प्रार्थना करो। इसलिए हमें डरने की जरूरत नहीं है। तो इसलिए हमें हमारे कब्रिस्तानों को हमें विशेष रूप से अलंकृत करना, डेकोरेट करना, साफ रखना, पेंट करना, फूल या कोई बगीचा लगाना, फ्लावर गार्डन लगाना बहुत अनिवार्य है। यह हमें जो स्वर्गीय जीवन की आशा रखकर हम जीते हैं और मरते भी हैं, उसी आशा में उसको हम हमारे कब्रिस्तानों के द्वारा प्रकट करते हैं, उस विश्वास को हम वहां प्रकट करेंगे। इसलिए ध्यान में रखिएगा। तो इन दिनों में विशेष रूप से आप कब्रिस्तान में जाइए। यदि वहां आपके कोई प्रियजन को दफनाए नहीं है तब भी चलेगा, आप जरूर जाइएगा, वहां जाकर प्रार्थना करिए। यदि आप साफ सफाई कर सकते हैं करिए, और वहां थोड़ा सा बैठिए भी, और अपने आप को याद दिलाइए, कल आप भी यहीं आने वाले, हम सभी यहीं आने वाले। हमें याद करके अपने जीवन को उसके अनुसार जीने के लिए भी ये प्रेरणा दे सकता है। पांचवां कार्य है पवित्र रोजरी विनती। पवित्र मिसा बलिदान के बाद एक सबसे शक्तिशाली एक प्रार्थना संत लोग भी अपने जीवन में अनुभव करके हमें भी प्रेरित करते हैं पवित्र रोजरी विनती। तो हमें हमारे मृत लोगों के लिए, हमारे प्रियजन, हमारे दोस्त या जिनको याद करने के लिए कोई नहीं है, उन सब के लिए हमें पवित्र रोजरी विनती करने की जरूरत है। यही हम हमारे चैनल में हर दिन शाम साढ़े छह बजे करने वाले हैं। तो आप अपने घरों में भी करिए। यदि आप हमारे साथ जुड़कर प्रार्थना कर सकते हैं, विशेष प्रार्थना हम करेंगे, वो बहुत अच्छा रहेगा। छठवां कार्य है वंशवृक्ष बनाना, Family Tree. आप जरूर सुने होंगे। हम बहुत सारे लोगों को हमारे दादा दादी का नाम तक याद नहीं हो, वो कैसे थे, क्या करते थे, कैसे दिखते थे, हमें पता नहीं। ये बहुत जरूरी है हम सभी माता पिताओं के लिए ये हमें हमारे पूर्वजों के बारे में अपनी संतानों को बताना, हम कैसे थे, कहाँ थे, कैसे हम ऐसे बड़े हुए, कितने लोग थे, हमारे परिवार कितना बड़ा है, ये सब जानना बहुत जरूरी है। तो इन दिनों में आप एक साथ आकर आप वंश वृक्ष या Family Tree बनाने की कोशिश करिए। आप अपने प्रियजनों, यदि आप माता पिता आपको पता नहीं है आपके पूर्वजों के बारे में, आप अपने रिश्तेदारों में से जो बुजुर्ग लोग होंगे उनके पास जाके पूछिए। यदि नहीं है, कहीं ना कहीं से आप ढूंढ निकालिए। ये बहुत ही अनिवार्य एक कार्य है, क्योंकि हमें हमारी जड़ को जानना अत्यंत आवश्यक है। ये हमें एक प्रकार से जीने का आशा देगी, इसलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। और इसको आप अपने फैमिली का या परिवार की वेदी जो आप बनाते हैं उसके पास इसको रखिएगा। सातवां कार्य है मृत प्रियजनों की यादगारी। ये भी एक महत्वपूर्ण एक कार्य है। हमें इन दिनों अपने परिवार में एकत्रित होकर जो प्रियजन अब हमारे साथ शारीरिक रूप से नहीं है, जिनकी मृत्यु हो चुकी है, हमें उनकी अच्छी अच्छी बातों को, अच्छे अच्छे कार्यों को याद करके हमें उसको मनाना अनिवार्य है। मनाने का मतलब हमें ईश्वर को धन्यवाद देना है। जब हम उनको याद करते हैं, उनकी अच्छी अच्छी बातों को, अच्छे गुणों को, अच्छे कार्यों को याद करते हैं, हम ईश्वर को धन्यवाद देते हैं। हम उनकी बड़ाई नहीं कर रहे हैं, बल्कि उनके लिए ईश्वर को धन्यवाद दे रहे हैं। और ये क्या करेगा, हमें उनके साथ हमारे संबंध को और मजबूत करेगा और हमें अपने विश्वास को और अच्छे रीति से जीने के लिए हमें प्रेरित करेगा। साथ ही हमें उनसे बेहतर जीने के लिए ये प्रेरणा देगा, या यदि हम उनके समान अच्छा जीवन नहीं जी पा रहे हैं, ये हमें याद दिलाएगा कि वास्तव में हमारे पूर्वज कैसे थे और हमें कैसे जीना चाहिए। इसलिए इसको जरूर करिएगा। इसको आप अपने परिवार में कर सकते हैं, अपने प्रार्थना समूहों में कर सकते हैं, अपने पल्लियों में भी कर सकते हैं, यदि आपकी पल्ली छोटी है तो।
आठवां कार्य है मृत लोगों का विशेष दिन। हम सब जानते हैं हर वर्ष नवंबर दो तारीख माता कलीसिया हमें मृत लोगों के लिए विशेष प्रार्थना करने के लिए हमें आमंत्रित करती है, आह्वान करती है। तो आप जरूर उस दिन कोई भी कार्य आप करते हो, जितने भी व्यस्त क्यों ना रहते हो, आप उस दिन जरूर कब्रिस्तान जाइए, पवित्र मिस्सा बलिदान में भाग लीजिए। उस दिन अपने प्रियजनों के लिए मिस्सा बलिदान चढ़ाने के लिए जरूर आप पल्ली पुरोहित से आग्रह कीजिए। नौवां कार्य है पल्ली स्मारक दीवार। ये क्या होता है? हम सब जानते हैं स्मारक दीवार, मेमोरियल दीवार सब बहुत सारे जगहों पर होते हैं। इसमें हम हमारे पल्ली स्तर पर, पल्ली में जितने भी हमारे प्रियजन की मृत्यु हो चुकी है उनके हम फोटोज रख सकते हैं, उनका नाम लिख कर रख सकते हैं। ये सब क्या करेगा, हमें याद दिलाएगा। क्योंकि अभी हम जो जी रहे हैं, हम जो युवावस्था में होंगे, हम बहुत सारे लोगों को जानते नहीं हैं। लेकिन जब हम इन लोगों के फोटोज हम देखेंगे या उनके बारे में कोई हमें बताए या हम पूछे, तो उन लोग हमारे लिए, हमारे विश्वास के लिए, हमारे पल्ली के लिए जो कार्य किए, आज हमारा जो विश्वास है वास्तव में ये सब हमारे परिवार के प्रियजनों का केवल नहीं, हमारे पल्ली में या पल्ली के बाहर से भी कुछ विशेष लोगों का देन है। कोई फादर हो सकते हैं, कोई सिस्टर हो सकती हैं, और अन्य भी हमारे लोकधर्मी भी हो सकते हैं। बहुत सारे लोग अपने आप को कुर्बान किए हमारे विश्वास के लिए। जब हम उनके पिक्चर्स या फोटोज देखेंगे, उनके नाम देखेंगे, उनके बारे में हम सुनेंगे, वास्तव में हम हमारे विश्वास को और भी और भी मजबूती से जीने के लिए प्रेरणा देगा जरूर। इसलिए आप जरूर इसको करने की कोशिश करिए। ये यदि आपकी पल्ली बहुत बड़ी है, आपको लगता है कि ये आपके पल्ली स्तर पर करना असंभव है, आप अपने प्रार्थना मंडली होंगे ना, prayer ग्रुप्स होंगे, उसके स्तर पर अपने गांव में करने की कोशिश करिए, अपने परिवार में करने की कोशिश करिए। वास्तव में ये हमें विश्वास में दृढ़ता के साथ जीने के लिए, आध्यात्मिक जीवन में गहरे रूप में गहराई पाने के लिए वास्तव में ये हमें जरूर मदद करेगा। दसवां कार्य है पल्ली रिट्रीट। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे इन दिनों में कैसे हम पल्ली रिट्रीट करेंगे, भले आप एक दिन करें। क्यों? क्योंकि इन दिनों में हमें मृत्यु के बारे में विचार करना अत्यंत आवश्यक है। इसलिए पवित्र बाइबल में हमें बताया गया है कि जो व्यक्ति मृत्यु के बारे में विचार करते हुए, ध्यान करते हुए, मनन करते हुए, अपनी मृत्यु को सामने रखते हुए जीता है, वो पाप नहीं करेगा। तो जब हम इन दिनों में हम विशेष रिट्रीट का आयोजन करते हैं, उसमें भाग लेते हैं, हम हमारे जीवन, हमारी मृत्यु के बारे में हम विचार करते हैं, यह हमें बेहतर जीवन, पवित्र जीवन जीने के लिए ये जरूर प्रेरित करेगा। इसलिए पल्ली स्तर पर आप लोग कोशिश करिए इन दिनों विशेष रिट्रीट का, प्रार्थना के दिनों का आयोजन करना।
ग्यारहवां कार्य है मध्यस्थ प्रार्थना समूह। ये अलग अलग उद्देश्य के लिए बहुत सारे मध्यस्थ प्रार्थना समूह हैं, लेकिन इसके लिए एक विशेष प्रार्थना समूह क्यों? क्योंकि हमें मृत लोगों के लिए प्रार्थना करना बहुत जरूरी है, जीवितों के लिए प्रार्थना करना बहुत जरूरी है, लेकिन उससे ज्यादा मृत लोगों के लिए प्रार्थना करना है। क्यों? क्योंकि वे मर चुके हैं, वे स्वयं अपने लिए प्रार्थना भी नहीं कर सकते हैं। हम जो जीवित हैं, हम ही लोग उनके लिए प्रार्थना कर सकते हैं। साथ ही ये जो प्रार्थना समूह है, ये जिन परिवारों में किसी प्रियजन की मृत्यु हो चुकी है, उस परिवार के प्रियजनों के लिए भी सांत्वना के लिए प्रार्थना करने का भी एक प्रार्थना समूह है। जरूर ये प्रार्थना समूह अन्य मध्यस्थ प्रार्थना भी कर सकती है, जरूर कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए एक विशेष कार्य हम कर सकते हैं, क्योंकि जैसे मैंने अभी अभी कहा है, मृत लोग अपने लिए प्रार्थना नहीं कर सकते। एक विशेष एक कार्य होता है, इसके बारे में हम बहुत सारे संतों के जीवन में भी घटित घटनाओं के बारे में भी हम देख सकते हैं। इसलिए हम ये कार्य विशेष रूप से अपने पल्ली स्तर पर करने की कोशिश करिएगा, या आप लोग दोस्त लोग मिलकर भी कर सकते हैं। बहुत ही विशेष कार्य होगा, इसके लिए विशेष अनुग्रह आपको प्राप्त होगा। बारहवां कार्य है ऑनलाइन सहायता समूह। इसको ऑफलाइन भी रख सकते हैं, मतलब आप अपने स्थानीय स्तर पर भी आप लोग कर सकते हैं, लेकिन एक ऑनलाइन सहायता समूह एक इसलिए है, बहुत सारे लोग अपने प्रियजनों को खोने के बाद, उनकी मृत्यु के बाद में एक अर्थहीन जीवन जीने लगते हैं। उनको लगता है कि अभी मेरे जीवन का कोई अर्थ नहीं है, कोई आशा नहीं है, उनको पता नहीं है कि मैं क्यों जी रहा हूं। मेरी पल्ली में हाल ही में ही एक छोटे उम्र में ही, पच्चीस सत्ताईस साल का होगा, उनकी मृत्यु हो गई। उनकी शादी हुए छह साल हुए, तो बेचारी उसकी पत्नी जी रही है, सास ससुर कोई नहीं। अब उसके साथ क्या बीत रहा होगा? यदि कोई सहायता समूह ऐसे होता तो उन्हें एक प्रकार से मार्गदर्शन देने में, उन्हें संभालने में, उनको याद दिलाने में और उनको एक सही मार्ग पर आगे बढ़ने के लिए हम जरूर उनकी मदद कर सकते हैं। और आजकल डिजिटल वर्ल्ड है, हमारे पास व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं, फेसबुक ग्रुप्स हैं और अन्य भी बहुत सारे माध्यम हैं, जैसे हमारे वेबसाइट भी हैं। तो इस प्रकार की प्लेटफॉर्म्स के द्वारा हम लोगों की सहायता कर सकते हैं। तो ये रहे बारह कार्य, और मैं विश्वास करता हूं इसके साथ साथ बहुत सारे अन्य कार्य आप कर सकते हैं, बहुत सारे अन्य कार्य कर सकते हैं। जैसे हो सकता है आज आप जहां जी रहे हैं वहां आपके पूर्वज नहीं जिए होंगे, तो कोशिश करिए आपके पूर्वज जहां रहते थे, कोई गांव इलाका होगा, शहर होगा, कहीं भी होगा, थोड़ा सा जाने की कोशिश करिए। अपने परिवार की जो जड़ है, कहां से आप आए हैं, कैसे उन लोग रहे, इन सबको जानना भी वास्तव में एक बहुत अच्छा कार्य होगा। ये बारह कार्य, इसके साथ आप क्या-क्या एक्स्ट्रा करने की कोशिश कर रहे हैं या विचार कर रहे हैं, हमें जरूर कमेंट्स में बताइए। और इन बारह कार्यों में से आप किन-किन को करने वाले हैं उसको भी हमें बताइए। हम एक दूसरे को प्रेरित करें।
और ये मत भूलिए कि हम पुनर्जीवित प्रभु में विश्वास करते हुए जीने वाले लोग हैं। हम मृत प्रभु में नहीं, पुनर्जीवित प्रभु में विश्वास करने वाले। हमारे प्रभु जी उठे हैं, हम सब पुनर्जीवित कर दिए गए हैं। वास्तव में बपतिस्मा का अर्थ वही है, लेकिन हमारे पाप के कारण हम एक स्थिति में, अशुद्धता की स्थिति में, अपवित्रता की स्थिति में शायद हम मर जाते हैं। इसलिए ईश्वर अपनी कृपा से हमें शुद्धिकरण का, पवित्रीकरण का एक स्थान, purgatory या शोधाग्नि एक स्थान दिए, जहां हम पवित्र किए जाते हैं। और वो कैसे होता है? हम इस धरती पे जो जीवित हैं, हमारी प्रार्थना के द्वारा वे शुद्धि किए जाते हैं। इसलिए बहुत ही अनिवार्य एक कार्य है, इसलिए कलीसिया हमें प्रेरित करती है। हम करते रहें, अपने जीवन में, अपने विश्वास में आगे बढ़े। इसी प्रकार हमारे विश्वास से संबंधित बहुत सारे वीडियोस हमारे चैनल में आपको मिलेंगे। वो संस्कारों के बारे में हो, प्रार्थनाओं के बारे में हो, और मूर्ति पूजा, पवित्र बाइबल, जो भी विषय हो, हमारे चैनल में ऐसे बहुत सारे विषय आपको मिलेंगे। आप प्लेलिस्ट चेक करिए, आपको इसकी जानकारी गहरे रूप में मिल सकती है। हम एक दूसरे को प्रेरित करें, अपने विश्वास को जिए, दूसरों को जीने प्रेरित करें। ईश्वर आप सबों को विशेष आशीष और अनुग्रह प्रदान करे। आप मत भूलिए, हर दिन शाम साढ़े छह बजे हम मिलकर अपने मृत प्रियजनों के लिए विशेष प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद।